नमस्कार प्रिय मित्रों, आज हम लोग आत्म परिचय कविता का सार जानेंगे। वर्टिकल बार इस कविता को हालावादी कवि harivanshraibachchan ने लिखा था। इस कविता में कवि का मानना है कि अपने आप को को जानना दुनिया को जानने से ज्यादा कठिन है। समाज और व्यक्ति का नाता खट्टा मीठा है। संसार से पूरी तरह अलग रहना संभव नहीं। दुनिया चाहे जितना कष्ट दे, पर दुनिया से कटकर मनुष्य रह भी नहीं पाता, क्योंकि उसकी पहचान तो यह संसार ही है। कवि अपना परिचय देते हुए लगातार दुनिया से अपने द्वंद्वात्मक संबंधों का मर्म उद्घाटित करता चलता है। वह पूरी कविता का सार एक पंक्ति में कह देता है कि उसका और इस संसार संबंध प्रीति और कलह का है। उसका जीवन विरुद्धों का सामंजस्य है। जैसे उन्मादों में अवसाद, रोदन में राग, शीतल वाणी में आग पर वह बेखुदी, मस्ती, दीवानगी जीवन जीता है। दुनिया में हूं, दुनिया का तलबगार नहीं हूं, बाजार से गुजरा हूं, खरीदार नहीं हूं, जैसा कुछ कहने का ठस्सा पैदा हुआ है। यह ठस्सा ही छायावादोत्तर गीतिकाव्य का प्राण है। किसी असंभव आदर्श की तलाश में सारी दुनियादारी ठुकराकर उस भाव से कि जैसे दुनिया से इन्हें कोई वास्ता ही नहीं है। कवि कहता है कि वह सांसारिक कठिनाइयों से जूझ रहा है, फिर भी वह इस जीवन से प्रेम करता है। वह अपनी आशाओं और निराशाओं के मध्य जीवन संतुष्ट है। वह संसार की परवाह नहीं करता, क्योंकि संसार उन्हीं लोगों की जयकार करता है जो उसकी इच्छानुसार व्यवहार करते हैं। पर वह अपनी धुन में रहने वाला व्यक्ति है। वह निरर्थक कल्पनाओं में विश्वास नहीं रखता, क्योंकि यह संसार कभी भी किसी की इच्छाओं को पूर्ण नहीं कर पाया है। कवि सुख दुख, यश अपयश, हानि लाभ आदि द्वंद्वात्मक परिस्थितियों में एक जैसा रहता है। यह संसार मिथ्या है, अत यहाँ स्थायी वस्तु की कामना करना व्यर्थ है। कवि संतोषी प्रवृत्ति का है। वह अपनी वाणी के जरिए अपना आक्रोश व्यक्त करता है। उसकी व्यथा शब्दों के माध्यम से प्रकट होती है, तो संसार उसे गाना मानता है। संसार उसे कवि कहता है, परंतु वह स्वयं को नया दीवाना मानता है। वह संसार को अपने गीतों द्वंद्वों के माध्यम से प्रसन्न करने का प्रयास करता है। कवि सभी को सामंजस्य बनाए रखने के लिए कहता है।